Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। आज हम बैंक स्टेट में हुई क्षति के ध्यान आकर्षण हेतु पत्र लिखेंगे। बैंक के स्टेटमेंट में क्षति है मतलब ये शिकायती पत्र हुआ। तो शिकायती पत्र में सेम पत्र की फॉर्मेट तो वही की वही है, फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर इस तरफ आएगा। उसके सामने बाजू व्यक्ति जो मतलब हम पत्र लिख रहे तो हमारा, ये अगर हम सामने पक्ष में देखें तो ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड है। आप लिखोगे तो उस वही बाजू रखोगे, तो मैं वही बाजू समझा रही हूँ कि इसको लिखते समय हमारी ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड। तो राइट साइड पर हमें हमारा पता लिखना है। जब तक पता पूरा नहीं होता है तब तक कोमा का निशान लगाते रहना और शहर का नाम और पिन कोड लगाना। एक लाइन छोड़कर तारीख, तारीख और महीना है वो शब्दों में लिखना है, आंकड़ों में नहीं लिखना है। महीना लिखने के बाद कोमा लगाना है, साल पूरी लिखनी है और उसके बाद इस तरह उस वो लाइन तक कुछ नहीं लिखना है। उसके बाद बैंक का पता और पिन कोड लिखना है। फिर उसी लाइन में कुछ नहीं, अगली एक लाइन छोड़कर श्रीमान, यहाँ पर गलती हुई है, श्रीमान नहीं आएगा, पहले यहाँ पर आएगा विषय। विषय होने के बाद श्रीमान शब्द आता है इस तरह से। तो यहाँ पर बाय मिस्टेक प्रिंट मिस्टेक हुई है, विषय पहले आता है। पहले विषय के बैंक में, बैंक के स्टेटमेंट में जो क्षति हुई उसके संबंध में यह पत्र, उसके बाद संबोधन श्रीमान। पहले पहला पैराग्राफ कॉमन है जो मैंने आपको बता दिया हुआ है। पहले पैराग्राफ इस प्रकार इस प्रकार से है कि मेरा पिछले नौ वर्ष से आपके बैंक में, मैं पिछले नौ वर्ष, मेरा पिछले नौ वर्ष से आपके बैंक में खाता है, बचत खाता है। मेरा खाते का नंबर दस एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है। मैं आपकी बैंक की प्रत्येक सुविधा सुविधाओं का कितने वर्षों से उपयोग कर रहा हूँ, जिससे मैं बहुत संतुष्ट हूँ। हमारे विस्तार में आपके बैंक के द्वारा दी गई सुविधा से लोग बहुत खुश है और आपकी सुविधा का उपयोग से हमारे व्यवसाय व्यापार में अच्छी सुविधा प्राप्त हुई है और हमारे वित्तीय व्यवस्थाओं को बहुत लाभ हुआ है, इसलिए मैं आपका आभारी हूँ। यह पहला पैराग्राफ हमेशा होना चाहिए। उसके बाद सेकंड पैराग्राफ, तो यहाँ पर किताब से अलग आपको अपने मन से आपको मेन मुद्दा दे गया, बैंक स्टेटमेंट में क्षति हुई तो आप बैंक को कहोगे कि हमने, हम आपके बैंक में विजिट करने आए थे और आपके बैंक के अंदर हमने स्टेटमेंट मांगा था तो तीन महीने का स्टेटमेंट दिया गया, महीना लिख दो, अप्रैल मई जून, ये तीन महीने का हमें स्टेटमेंट दिया गया है, लेकिन इस स्टेटमेंट से ये जो स्टेटमेंट है वो उसमें भूल हुई है, मेरी पासबुक के अंदर ये आंकड़े हैं और आपके अंदर ये, मेरे पासबुक के अनुसार बैलेंस पंद्रह हज़ार है, आपके अंदर बैलेंस दस हज़ार है, पाँच हज़ार की चेक की कोई भूल हुई है वो दर्शा दो, या दूसरा कोई कारण कि छः महीने का स्टेटमेंट मांगा गया था, छः महीने में मेरा बैलेंस इतना था, उस हिसाब से मुझे इतना ब्याज मिलना चाहिए और आपके बैंक ने मुझे ब्याज नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर एंट्री नहीं हुई है, तो ये क्षति है। आप अपने मन से कोई भी क्षति का कारण दर्शा दे सकते हो, ज़रूर नहीं कि आप किताब का ही कारण दर्शाओ। किताब में जो कारण है मैंने उसे एक अलग आपको कारण बता दिया कि भाई मेरे तो मई, जून, जुलाई तीन महीने को मैंने आपके पास से बैंक का स्टेटमेंट मांगा था। आपने मुझे तो मई, जून, जुलाई 2017 का तीन महीने का स्टेटमेंट दिया हुआ है। मैंने उसको अपनी पासबुक या अपनी रोकड़ बही के साथ मिलाया तो मुझे पता चला कि मेरी रोकड़ बही के अनुसार बैलेंस है पंद्रह हज़ार और आपके स्टेटमेंट के अनुसार बैलेंस बारह हज़ार बोल रहा है, तीन हज़ार की कोई क्षति हुई है। फिर मैंने ध्यान दिया तो तीन हज़ार का मैंने एक चेक भरा हुआ था, वह चेक आपके बैंक की तरफ़ से जमा नहीं हुआ, इसलिए वह तीन हज़ार के आंकड़े में गलती हुई है। तो आपके बैंक के द्वारा जो गलती हुई उसको सुधारने की आप कोशिश करें। मैं इसके साथ आपको अपना अपने सबूत संलग्न स्टेटमेंट की कॉपी है और अपने पासबुक की कॉपी और अपने रोकड़ बही की कॉपी और वो चेक जो मैंने भरा हुआ था उसकी भी मैं जेरोक्स कॉपी इसके साथ भेज रहा हूँ, जिससे आप, आपको कोई भी कार्यवाही करनी हो तो आसानी रहेगी और आप जल्दी से कार्यवाही भी कर पाएँ। फिर अन्य के उपयोग जा, उपयोग मेरी सूचना के आधार पर आप कृपया जल्दी से जल्दी कार्यवाही करें और मेरे खाते के अंदर जितनी जमा राशि उपलब्ध होनी चाहिए वह सुविधा आप, आप बनाइए। आभार। फिर सिग्नेचर, ये मैंने किताब के अंदर से एकदम अलग कारण दर्शा दिया। तो आप अपने मन से कोई भी कारण दर्शा सकते हो, ज़रूर नहीं है कि आप रट्टा मार के किताब के शब्दों का उपयोग करो। मेन मुद्दा कौन सा आपको बस वही समझना है, ठीक है। अब किताब के अंदर कौन सा मुद्दा दिया गया है वो मैं पढ़ लेते हैं हम। बैंक के साथ तो यहाँ तक तो हर बार सेम है, ठीक है। और ये सातवां लेटर, यानी पहला तो फॉर्म था तो तो भी कितने लेटर हो गए, छः। तो छः लेटर में ये मैं छः बार तो दोहरा चुकी हूँ और हर लेटर में मैं दोहराऊँगी क्योंकि मेरा फ़र्ज़ है, मैं बार बार दोहरा दूँगी तो आप एक बार भी ध्यान रखोगे तो भी आपको याद हो जाएगा। और ग्यारहवीं में तो हमने यही प्रोग्रेस, यही प्रैक्टिस की है, तो मैं ग्यारहवीं से आपको ये कैसे एड्रेस लिखना है वो ढाई मार्क की प्रैक्टिस तो हम ग्यारहवीं से करते आ रहे हैं। अब इसके ढाई मार्क्स है ये इतने, और ये साइन करने के ढाई मार्क्स है और मेन मुद्दे के ढाई मार्क्स है। ढाई मार्क्स तो हमने ग्यारहवीं में कवर कर ली थी और ये बीच वाला मुद्दा हमें मन से बनाना है, तो ये पैराग्राफ भी मैंने आपको तैयार करवा दिया, हर पत्र में सेम रहेगा। बैंक के साथ, बैंक के साथ होने वाली वित्तीय लेन देन का लेखा हमें नियमित रूप से बैंक के द्वारा किए जाने वाले त्रिमासिक स्टेटमेंट से प्राप्त होता है। बैंक के साथ हमने जो भी लेन देन किया ना, मुझे नियमित रूप से तीन महीने का बैंक का जो स्टेटमेंट मिलता है मुझे उससे जानकारी प्राप्त होती है, ऐसा ये व्यक्ति बोल रहा है, लिखने वाला। हम लिख रहे हैं तो हम बोल रहे हैं। अंतिम दिए गए स्टेटमेंट तीन महीने के अनुसार वित्तीय जो लेन देन है उसमें कोई प्रकार की मिस्टेक है। तो यहाँ पर यह बता रहा है कि हर तीन महीने का बैंक मुझे स्टेटमेंट देती है और मैं उससे उससे अपनी नियमित बैंक में से लेन देन कितनी हुई वो उसका मैं ध्यान रखता हूँ। लेकिन पिछले तीन महीने की जो बैंक ने मुझे स्टेटमेंट दी है उसमें कहीं पर कुछ क्षति रह गई, तो मैंने आपको ध्यान आकर्षण करते हुए ये पत्र लिखा हुआ है। या तारीख सोलह अप्रैल के दिन हमने सत्रह हज़ार जमा करवाए थे, जिसके स्थान पर गलती से स्टेटमेंट, जिसके स्थान पर गलती से स्टेटमेंट में उसको उधार बताए, कराए थे जमा, और आपने क्या बताया उधार, जिसका प्रभाव, जिसका प्रभाव मिले ब्याज के बदले ब्याज चुकाया हो गया है। तो हमारी गणना उन्नीस सौ छप्पन ब्याज की राशि होनी चाहिए, उसके बदले सोलह सौ ब्याज बाईस प्रतिदर्श की गई है, यानी कि इसका ब्याज जोड़ा हुआ नहीं और मुझे ब्याज प्राप्त हुआ नहीं है। तो सत्रह हज़ार जमा होने चाहिए तो ब्याज बढ़ जाना चाहिए और उन्नीस सौ छप्पन होना चाहिए, लेकिन सत्रह हज़ार जमा नहीं हुए तो उसका ब्याज सोलह सौ बाईस है, वो हमें प्राप्त हुआ नहीं है। सोलह सौ बाईस हुआ है मतलब कम रुपए प्राप्त हुए, जो सोलह सौ उन्नीस सौ यानी समझो कि तीन सौ रुपये का कुछ गड़बड़ है, तीन सौ बत्तीस के चौंतीस रुपये का कुछ। तो ये कहना चाहता है कि मुझे जो ब्याज मिलना चाहिए वो बराबर प्राप्त हुआ नहीं है। तो उपयुक्त दोनों बातों की आप जांच करें, उसमें सुधार लाए और स्टेटमेंट मुझे सुधारा हुआ स्टेटमेंट भेजिए। आभार, आपका विश्वास है। तो यहाँ पर जो मैंने कारण दिया था वही है कि मैंने जो चेक आपसे जमा करवाया था वो आपने या उसमें जमा नहीं करा, ये शब्द मैंने बोला, और यहाँ पर क्या दिया है, जमा करा था आपने उसको उधार कर दिया है, इसलिए उसका ब्याज मिला नहीं। तो दो बातें ली गई। तो आप ये स्टेटमेंट का ये पत्र आप दर्शा सकते हो। आपका विश्वसनीय। फिर साइन के बाद नाम लिखना ना भूले। और मैंने आपको बताया भी था, इसमें मैंने नकल भेजी ऐसा लिखना है, इसमें लिखा हुआ नहीं पर आपको लिखना है कि मैं अपनी रोकड़ बही और अपने पासबुक की आपको नकल भेज रहा हूँ। तो यहाँ पर भी संलग्न है कि ये ये कौन सी नकल भेज रहे हैं, स्टेटमेंट की नकल भेज रहे हैं, पर साथ में सबूत के तौर पर आप चेक या कुछ भी भेज सकते हो। फिर पूरे पत्र को बॉक्स में आपको क्या करना है, बांधना है। ठीक है, ये पत्र यहाँ पर पूरा होता है।